हेलो फ्रेंड, आप सभी को नमस्कार। Abhi Study IQ में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, हम एक क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Abhi Study IQ से ही हमारा टेलीग्राम ग्रुप बना हुआ है, उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही साथ फ्रेंड, इस चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जितना हो सके उतना कीजिएगा। और हम इसमें आपको टाइम टाइम न्यू अपडेट कराते रहते हैं गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशन के साथ साथ, और हम आपके साथ गवर्नमेंट जॉब में जो क्वेश्चन आए हुए हैं प्रीवियस ईयर उनको डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए आज क्लास में हम क्या करते हैं। देखिए इससे पहले एक क्लास और मैंने डाल रखी है, आप उसको देख लीजिएगा। और आज हम आज, आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। मालविका मित्रम किसने लिखा था? ऑप्शन है भास, कविराय, बाणभट्ट, कालिदास। तो फ्रेंड ये लिखा था कालिदास द्वारा, जिसमें मालविका और अग्निमित्र की कथा वर्णित है इसके अंदर, ठीक है। उसके साथ अगला क्वेश्चन है, किस राजा की कहानी मुद्रा राक्षस नाटक का विषय है? ऑप्शंस है जयचंद, चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रपीड़, चंद्र चंद्रगुप्त मौर्य। तो देखिए इसका जो आंसर होगा चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य कुलहीन, इसमें जो जो इस मुद्रा राक्षस नाटक है इसमें कुलीन वर्षल कहा गया है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में आया हुआ क्वेश्चन है। मौर्य वंश का अंतिम सम्राट कौन था? तो मौर्य वंश का अंतिम सम्राट देखिए ऑप्शन है चंद्रगुप्त, अशोक, बृहद्रथ, सतधर्वन। तो देखिए इसमें बृहद्रथ आएगा, ठीक है। और ये सेनापति पुष्यमित्र के द्वारा, जो इसका सेनापति था उसने इसको एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में इसकी हत्या कर दी गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, सम्राट अशोक किसके पुत्र थे? ऑप्शन है चाणक्य, बिंदुसार, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त। तो अच्छा क्वेश्चन है, बहुत एग्जाम में आता है, आपने भी देखा होगा, बिंदुसार के थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राचीन समय में अवध किस नाम से जाना जाता था? काशी, कौशल, कौशाम्बी, कपिल वस्तु। तो देखिए इसका आंसर जो होगा कौशल होगा। और अवध वर्तमान में उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है, एक भाग है उत्तर प्रदेश का। चाणक्य का एक अन्य नाम क्या था? चाणक्य का एक अन्य नाम, चाणक्य को जो जाना जाता था विष्णुगुप्त से, ठीक है, अन्य नाम विष्णुगुप्त से जाना जाता था, ठीक है। तो देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? वो सॉरी उपराष्ट्रपति कौन थे? भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के उपराष्ट्रपति पहले उपराष्ट्रपति एस राधाकृष्णन, इनका जीवन काल उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ तक उपराष्ट्रपति में रहा है, ठीक है। अगला, भारतीय संविधान के अंतर्गत संवैधानिक सत्ता का अधिकार किसे प्राप्त है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्रिपरिषद, संसद। तो इसका जो आंसर होगा संसद, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ये भी। भारत का सर्वोच्च विधायी निकाय है कैबिनेट, उच्चतम न्यायालय, उसके बाद निर्वाचन आयोग, संसद। तो इसका सर्वोच्च विधायी निकाय है संसद, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ये भी। अगला देखिए, एंग्लो इंडियन समुदाय में कितने सदस्यों को संसद में नामांकित किया जा, जा सकता है? दो, तीन, चार, पाँच। तो देखिए लोकसभा में आर्टिकल 331 के तहत दो एंग्लो इंडियन नामांकित किए जा सकते हैं, ठीक है। राज्यसभा की सदस्यता की अवधि क्या है सदस्यता की? तो देखिए दो वर्ष, पाँच वर्ष, छः वर्ष, चार वर्ष। तो इसका जो आंसर होगा उसका आंसर छः वर्ष होगा। अनुच्छेद तिरासी एक के अनुसार जो राज्यसभा है ये एक स्थायी सदन है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि हर दो साल में एक बटा तीन सदस्य सेवानिवृत्त होते रहते हैं, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है भी, सफ़ेद रेगिस्तान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको बताइएगा। गुजरात के पश्चिमी तट में स्थित है और इसका तीन हज़ार वर्ग किलोमीटर में, तीस हज़ार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अगला, निम्न से अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? शेर, जरगा, अचलगढ़, गुरु शिखर। तो आप सभी लोग जानते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन है, गुरु शिखर, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? जो इसमें गुरु शिखर की जो हाइट है सत्रह सौ बाईस मीटर, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? गंगोत्री, द्रांगद्रंग, सियाचिन, सफात। तो इसका जो आंसर होगा सियाचिन ग्लेशियर है। सियाचिन ग्लेशियर हिमालय के का, काकोरम पर, काकोरम हिमालय में स्थित है। बांग्लादेश में थलीय सीमा किसके साथ है? तो देखिए अच्छा क्वेश्चन है ये भी। केवल भारत, भारत और म्यांमार, भारत और भूटान, भारत और चीन। तो ये आंसर होगा भारत और म्यांमार। म्यांमार भारत में अपने मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय, पश्चिम बंगाल के साथ बांग्लादेश की सीमा टच होती है। कौन सा जल मरुद मध्य भारत और श्रीलंका से अलग करता है? डंकन जलसंधि, पाक, पाक, बांस, नेपुरो। तो इसका जो होगा पाक, ठीक है। पाक बंगाल खाड़ी और मन्नार खाड़ी को जोड़ता है और इसकी चौड़ाई चौंसठ से एक सौ चौंतीस किलोमीटर के बीच में स्थित है, ठीक है। अगला देखिए, पोलियो वैक्सीन की खोज किसके द्वारा की गई? पोलियो वैक्सीन की खोज ऑप्शन देखिए, Isaac Newton, Marie Curie, Jonas Salk, Albert Einstein. तो जोनास सोल्क द्वारा इसकी खोज की गई, ठीक है। अगला अगला देखिए, ओरल पोलियो वैक्सीन के द्वारा विकसित की गई थी Edward Jenner, Alexander Fleming, Albert Sabin, Jonas Salk. तो इसका आएगा अल्बर्ट साबिन। फ्रेंड आप चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम टाइम टाइम आपको न्यू गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशन साथ साथ हम इस तरह के क्वेश्चन आपको टाइम टाइम डालते रहते हैं। जीका वायरस किसके द्वारा मनुष्य में संचरित होता है? चूहा, मच्छर, झींगर, खरगोश। यह आएगा मच्छर में, मच्छर द्वारा मनुष्यों में संचारित होता है, ठीक है। पीला पीला बुखार, पित्त ज्वर मुख्य रूप से इंसानों में इंसानों के बीच किससे फैलता है? ऑप्शन से मादा मच्छर काटने से, नर मच्छर के काटने से, पानी, वायु। पीला बुखार मादा मच्छर काटने से फैलता है। ठीक है, चेचक के लिए टीका किसने प्रदान किया था? Edward Jenner, Robert Koch, Paul Credits, Alexander Fleming. तो इसका आंसर होगा एडवर्ड जेनर। ये एक विषाणु जनित रोग है। ठीक है, तो ये कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो हमने आपके साथ डिस्कस किए। फ्रेंड, यदि आप चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Abhi Study IQ, साथ ही साथ हमारा टेलीग्राम ग्रुप Abhi Study IQ, इसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें हम टाइम टाइम आपको गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशन से अपडेट कराते रहते हैं। तो thank you friend, आपको कैसी लगी क्लास हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you friend.